हेलो जी, क्या हाल है? पता है, लोग जिस तरीके से अपने एक्स को भुलाते हैं, कंगना रनौत ने बिल्कुल उसी तरीके से अपने ही पहने कपड़ों को भुला दिया है। अमीर भी है ना, होंगे भी आउटफिट्स इतने ज्यादा कि हिसाब करना मुश्किल हो जाता होगा। अच्छा, आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि टीचर ने खुद की खींची गई तस्वीर को प्रोजेक्ट में अटैच करने के लिए कहा हो, लेकिन आप भूल गए और गूगल से डाउनलोड अनअटैच कर दी? नहीं किया? चल झूठे, आपको पता है आप आज तक यही कर रहे हैं। घबराइए मत, पॉलिटिकल पार्टियों का भी यही हाल है। स्पॉइलर अलर्ट, इट्स कांग्रेस। अरे एक दिलचस्प बात बताती हूँ, किंग कोहली एक बार फिर on field angry young man के रूप में नजर आए। अरे अरे लड़कियों संभालो जरा, वीडियो अभी बाकी है। नमस्कार, स्वागत है आपका जनता जंक्शन के खास कार्यक्रम What's Trending में, और मैं हूं आपके साथ सौम्या राठी। What's Trending में आप जानेंगे कि ऑन फील्ड विराट कोहली और बेन स्ट्रोक्स के बीच में ऐसा क्या हुआ कि अंपायर को दीवार बनकर बीच में आना पड़ा। फिर जानेंगे कि कंट्रोवर्सी क्वीन कंगना रनौत को उनकी कई बातों पर उन्हीं की तस्वीरें दिखाकर ट्रोल क्यों किया गया है। फिर आपको बताएंगे कि Twitter पर देश की शान RSS का शोर क्यों मचा हुआ है। फिर आपको ये भी बताएंगे कि कांग्रेस से एक ऐसी भूल हुई है जिसने सोशल मीडिया को ऐसे ऐसे मीम्स के तोहफे दिए हैं कि स्क्रिप्ट लिखने के पहले हंसते हंसते पेट दर्द हो रहा था। और अंत में आपको बताएंगे कि नाचते नाचते सात फेरे ले रहे दूल्हा दुल्हन की वायरल वीडियो के बारे में सोशल मीडिया क्या कह रहा है। ये एक सेकंड का पॉज थोड़ा ऑकवर्ड हो गया ना, हाँ वो मैं स्क्रिप्ट भूल गई थी थोड़ी। अच्छा, शुरुआत होगी आज क्रिकेट से। इंडिया शानदार परफॉर्म कर रहा है, इसमें कोई दोहराए नहीं है, नजर ना लग जाए। आज मैच के दौरान मोहम्मद सिराज ने जो रूट का विकेट लिया था, उसी ओवर की आखिरी बॉल में उन्होंने एक बाउंसर डिलीवर किया। बाउंसर को लेकर बेन स्ट्रोक्स ने कुछ तो कहा, कुछ तो कहा इसलिए कह रही हूं क्योंकि वहां की कोई ऑडियो अभी तक लीक नहीं हुई है। बेन स्ट्रोक्स की टिप्पणी के बाद किंग कोहली उनके साथ बातचीत करते हुए नजर आए। महज चंद सेकंड्स में जो एक फ्रेंडली कॉन्वर्सेशन लग रही थी वो हीटेड आर्ग्यूमेंट बन गई और अंपायर को दोनों के बीच में आकर उन्हें शांत कराना पड़ा। दोनों के बीच क्या बातें हो रही थी वो किसी ना किसी नए मीम ट्रेंड से पता चल ही जाएगी। तब तक हम लोग भी थोड़ा सस्पेंस बर्दाश्त कर लेते हैं। हाँ, अगर अनुष्का दीदी कोहली भैया से पूछ के बता देती है तो वो अलग बात है। अब आ जाते हैं कंगना रनौत से जुड़े नए विवाद पर। इनके इतने हैं ना कि इनकी अपनी ही सीरीज बन सकती है। खैर, कंगना ने इंडिया, जापान और सीरिया की पहली लाइसेंस फीमेल डॉक्टर्स की तस्वीर शेयर करते हुए कुछ एक लंबा चौड़ा सा कैप्शन लिखा था। अंग्रेजी बड़ी भारी है, इसीलिए आपको उसका सार समझा देते हैं। कैप्शन में उन्होंने वेस्टर्न ड्रेस पहनने वाले कलाकारों पर तंज कसते हुए उनके कपड़ों को रैग्स यानी कि फटे हुए कपड़े कहा था और लिखा था कि ये बस अमेरिकन मार्केटिंग को प्रमोट करते हैं। बस फिर क्या था, कंगना रनौत को हिपोक्रेट ठहराने में इंटरनेट को थोड़ी भी देर नहीं लगी। एक कंगना रनौत इन जीन्स टॉप की गूगल सर्च और टड़ा, जिन कपड़ों की कंगना रनौत निंदा कर रही हैं, उन्हीं कपड़ों में उन्हीं की हजारों तस्वीरें शेयर की जाने लगी। लो कर लो बात, इंसान आराम से बैठकर अपने सोफे पर किसी की बुराइयां भी नहीं कर सकता है। बताइए, वैसे अच्छाई बुराई से याद आया, Twitter पर देश की शान RSS ट्रेंड कर रहा है। अब देखिए, हैशटैग के साथ दो किस्म के ट्वीट्स हो रहे हैं। पहले जो RSS के नाम पर शहद टपका रहे हैं और दूसरे हैं जो RSS के नाम पर आग उगल रहे हैं। योगेश्वर दत्त और शोभा जी ने RSS की तारीफ करते हुए ऐसे ट्वीट्स किए हैं कि वाह, क्या ही कहा जाए। और एक दूसरा तबका है मीम वाला, जो कहने के लिए इतना कुछ कह दे देता है कि उफ, क्या ही बोला जाए। एक ट्वीट में लिखा गया है कि दो रुपए के अंधभक्त इस हैशटैग को ट्रेंड कर रहे हैं, मगर युवा को जॉब चाहिए, no job no vote. Tweet में गैंग्स ऑफ वासेपुर के तर्ज पे एक मीम भी बनाया गया है, जिसमें युवा बीजेपी IT cell से पूछ रहा है, कांप काहे रहे हो? अगर ये सवाल मुझसे पूछ दिया जाए तो जवाब सरल सा है, कुपोषित हूं तो कांपती ही रहती हूँ। खैर, पड़ोस वाली आंटी ने यही बताया था। तो एक और ट्वीट है नो जॉब नो वोट के साथ। यहाँ लिखा गया है कि 2024 में Bhajpa government cancel cancel cancel. बात अब आप Twitter ट्रेंड्स की कर ही रहे हैं तो Twitter पर एक और चीज ट्रेंड कर रही है, वो है कांग्रेस इंसल्ट्स आसाम। एक लाइन में बता देती हूँ कि मामला क्या हुआ है। कांग्रेस ने आसाम के नाम पर ताइवान की तस्वीर शेयर कर दी। इसे लेकर अब लोग लिख रहे हैं कि अगर सिर्फ चुनाव के दौरान आप आसाम जाएंगे तो यही होगा। थ्री इडियट्स के तर्ज पर एक मीम बनाया गया है जिसमें राहुल गांधी मिलीमीटर से ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि चुनाव के लिए डेवलपमेंट का मुद्दा थोड़ी लगता है। इंटरनेट से ताइवान टी गार्डन की पिक डाउनलोड करके आसाम का टी गार्डन लिख दो, लोग बेवकूफ बन जाएंगे। आ, बेवकूफ बोलना था, लोग बेवकूफ बन जाएंगे। मगर लोग तो बेवकूफ बने नहीं, आपके मीम्स बन गए, वो अलग बात है। एक हेरा फेरी के तर्ज पर मीम बनाया गया है जिसमें सोनिया जी राहुल से कहती हुई नजर आ रही है, तेरी वजह से मेरा आत्महत्या करने का टाइम आ गया है। ऐसा होना नहीं चाहिए, हाँ एकदम नहीं। लास्ट वाला तो अलग ही लेवल का है। टाइगर श्रॉफ की तस्वीर के साथ लिखा गया है, आसाम कांग्रेस के हिसाब से प्रियंका गांधी यही है। टी गार्डन स्वैप करना कांग्रेस को शायद थोड़ा ज्यादा ही भारी पड़ गया। अब बात कर लेते हैं आज के आखिरी ट्रेंडिंग टॉपिक की। सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रही है। वायरल वीडियो में दूल्हा दुल्हन सात फेरों के दौरान नाचते हुए नजर आ रहे हैं। शादी में किसी के इतने खुश देखकर इंटरनेट दो गुटों में बट गया है। एक गुट ट्रेडिशन को नए नजरिए से देखने की खुशी जता रहा है, तो वहीं दूसरा तबका है, हाय ट्रेडिशन को बर्बाद कर दिया, खुद को रीति रिवाज से बड़ा मानते हैं, ये हमारी सभ्यता ही नहीं है और ब्ला ब्ला ब्ला।
ऑन अ पर्सनल नोट, हमारे यहाँ दुल्हन का डांस छोड़िए, चेहरे पर स्माइल एक इंच ज्यादा हो जाए तो आहा, ऐसा फेक फेक कर कैरेक्टर असैसिनेशन होता है कि दुल्हन सात फेरे बीटी में लेती है और विदाई के वक्त जो आंसू निकलते हैं वो आंटी के हेटफुल कमेंट्स की वजह से निकलते हैं। और बात जहां तक डांस की रही तो लहंगा इतना हैवी होता है कि चलना ही मुश्किल हो जाता है, तो डांस तो खैर आप भूल ही जाइए। वैसे सात फेरों के दौरान इस तरीके से नाचने पर आपके क्या विचार हैं वो आप कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं। तो ये थे कुछ ऐसे मुद्दे जो आज सोशल मीडिया पर चर्चा का विषय रहे। कल शाम आपसे फिर इसी सेगमेंट में मुलाकात होगी and we will once again update you with what's trending. अगर आप हमें Facebook पर देख रहे हैं तो जनता जंक्शन के पेज को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आप हमें YouTube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमारी टीम से Instagram और Twitter पर भी जुड़ सकते हैं। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। मैं हूं सौम्या राठी, कैमरे के पीछे हैं वरुण झा और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन।